हेलो एवरीवन, दोस्तों आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे Heart of Darkness, जिसको लिखा है Joseph Conrad ने। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे दोस्तों इस नॉवेल के की फैक्ट्स और समरी। तो चलिए पहले की फैक्ट्स देख लेते हैं। दोस्तों इस नॉवेल का फुल टाइटल है Heart of Darkness. इसको पब्लिश कराया गया था 1899 में और इसका लिटरेरी पीरियड है दोस्तों विक्टोरियन पीरियड और मॉडर्न पीरियड। दोस्तों इस नॉवेल का जॉनर है कॉलोनियल लिटरेचर और क्वेस्ट लिटरेचर और इसकी सेटिंग रखी गई है दोस्तों थेम्स रिवर, जो कि लंदन के पास है, इंग्लैंड में। तो चलिए ये तो हो गए की फैक्ट्स, अब इसकी समरी डिस्कस कर लेते हैं। मार्लो एक सेलर था जो बचपन से ही अफ्रीका का ट्रैवल करना चाहता था, क्योंकि बाकी कॉन्टिनेंट्स के कंपैरिजन में अफ्रीका अभी तक ज्यादा एक्सप्लोर नहीं किया गया था और उसने सुना था कि अफ्रीका के जंगल और उसके अंदर के बर्ड्स और एनिमल्स देखने लायक थे। यही सोचकर दोस्तों उसने एक आइवरी यानी हाथी के दांत का ट्रेड करने वाली कंपनी में स्टीम बोट के कैप्टन की जॉब वो करने लग गया था। उससे कहा गया कि वह अफ्रीका में कंपनी के सेंट्रल स्टेशन पर जाए, वहां से उसे उसकी स्टीम बोट मिलेगी जिसका वह कैप्टन होगा। स्टीम बोट लेकर दोस्तों उसे कर्ट्ज नाम के एक एजेंट के इनर स्टेशन पर जाना था और कर्ट्ज ने इकट्ठा किया गया आइवरी लेकर उसको आना था। मार्लो ने कर्ट्ज के बारे में बहुत सुना था और उससे मिलना चाहता था। सब कहते थे कि वह बहुत बड़ा जीनियस था और एक रोल मॉडल था। सबसे पहले दोस्तों मार्लो ट्रेन लेकर अफ्रीका महाद्वीप के कोंगो देश में पहुंचता है। वहां से एक स्टीमर लेकर वह सबसे पहले कंपनी के आउटर स्टेशन पर पहुंचता है। मार्लो देखता है कि वहां एक रेलवे की पटरी बिछाने का काम चल रहा था और अफ्रीकन लोगों को जबरदस्ती काम पर लगाया गया था। उन पर दोस्तों बहुत ज्यादा अत्याचार किया जा रहा था और उनमें से ज्यादातर मजदूर बीमार और भूखे थे। कंपनी के एजेंट्स मजदूरों की तरह तरह की पनिशमेंट दे रहे थे और एक तरह से उन्होंने उन सबको गुलाम बना रखा था। मार्लो को ये सब देखकर दोस्तों बहुत ज्यादा दुख होता है। उसे लगता है कि व्हाइट मैन इन लोगों को सिविलाइज करने के बहाने एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। मार्लो दोस्तों 10 दिन तक इसी स्टेशन पर रुकता है, लेकिन वहां के जंगल और पशु पक्षियों को देखकर दोस्तों वो बिल्कुल हैरान रह जाता है। उनमें बहुत से दोस्तों जो पशु पक्षी थे वो बहुत ज्यादा एक तरह से यूनिक थे और मार्लोई ने उन्हें पहली बार देखा था। एक दिन दोस्तों मार्लोई को कंपनी का अकाउंटेंट मिलता है जो कर्ट्ज की बहुत तारीफ करता है और कहता है कि कर्ट्ज दूसरों के मुकाबले बहुत सा आइवरी भेजता है, उसके पास कोई डिफरेंट टेक्नोलॉजी है और इस वजह से वे एक दिन बहुत आगे जाएगा। इससे मार्लोई की कर्ट्ज को देखने की दोस्तों क्यूरियोसिटी और भी बढ़ जाती है। 10 दिन के बाद मार्लोई वहां से सेंट्रल स्टेशन के लिए निकल पड़ता है। उसकी स्टीम बोट वहीं थी और वह उसी का कैप्टन था। वहां से दोस्तों स्टीम बोट को उसे अगले स्टेशन पर ले जाना था जहां कर्ट्ज पोस्टेड था और वहां से उसके द्वारा जुटाई गई आइवरी लेकर आनी थी। मार्लोई दोस्तों 60 लोगों के साथ सेंट्रल स्टेशन के लिए पैदल ही रवाना हो जाता है। सेंट्रल स्टेशन वहां से दोस्तों 320 किलोमीटर था और मार्लोई को वहां पहुंचने में 15 दिन लग जाते हैं। लेकिन जब मार्लोई वहां पहुंचता है तो देखता है कि उसकी स्टीम बोट एक्सीडेंट की वजह से खराब पड़ी हुई थी।
अब आगे दोस्तों मार्लोय वहां कंपनी के मैनेजर से मिलता है। मार्लोय अपनी स्टीम बोट स्टीम बोट को रिपेयर करने में जुट जाता है, लेकिन ज़रूरी सामान ना होने के कारण इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। उसे आउटर स्टेशन से सामान मंगवाना पड़ता है। इसी बीच दोस्तों मार्लोय देखता है कि मैनेजर कर्ट्स को पसंद नहीं करता था और उसने उसे ब्रिक मेकर नाम के आदमी के साथ कोई प्लान बनाते हुए भी सुना था। मैनेजर को लगता था कि वह कहीं एक दिन कर्ट्स को प्रमोट करके उसे उसकी पोजीशन ना मिल जाए। इसी बीच दोस्तों यह यह रूमर फैलता है कि कर्ट्स बीमार हो गया है। काफी दिन बाद दोस्तों आखिर मार्लोय स्टीम बोट को ठीक कर लेता है। इसके बाद वह अपने साथ कुछ एजेंट्स और जंगली लोग यानी सैवेजेस को लेकर कर्ट्स के इनर स्टेशन के लिए रवाना हो जाता है। वे लोग दोस्तों एक रिवर से होकर जा रहे थे और यह यात्रा बहुत ज़्यादा कठिन थी। रास्ते में दोस्तों उन्हें नेटिव यानी आदिवासी लोगों के गांव दिखते थे। बहुत से क्रू मेंबर्स उन्हें देखकर दोस्तों डर जाते थे, क्योंकि सबने अफवाह सुनी थी कि नेटिव्स कैनिबल्स होते हैं और आदमी का मांस खाते हैं। एक दिन दोस्तों मार्लोय और उसके क्रू को एक हट नजर आती है। वहां लकड़ियों का बहुत सारा ढेर रखा हुआ था। उस पर लगे नोट पर लिखा हुआ था कि यह आपके लिए है। यह देखकर दोस्तों मार्लोय सोचता है कि जरूर वहां इंग्लिश लोग होंगे, क्योंकि पढ़ना लिखना उन्हीं को आता था। वे लोग दोस्तों वहां जाते हैं, लेकिन हट में कोई नहीं था। वे लकड़ियां उठाकर स्टीम बोट पर रख लेते हैं ताकि उन्हें जलाकर स्टीम बनाई जा सके। फिर वे आगे बढ़ जाते हैं। थोड़ी देर बाद दोस्तों घना कोहरा उन्हें घेर लेता है। जब कोहरा दोस्तों हटता है तो बहुत से नेटिव लोग छुपकर उन पर तीरों की बारिश कर देते हैं। अब दोस्तों एक आदमी को तीर लग जाता है और उसकी डेथ हो जाती है। मार्लोय दोस्तों बार बार स्टीम बोट की विसल बजाने लगता है। उसकी आवाज़ सुनकर दोस्तों नेटिव लोग डर जाते हैं और वहां से भाग जाते हैं। आखिर में दोस्तों सब लोग कर्ट्स के इनर स्टेशन पर पहुंचते हैं। मार्लोय को लगता है कि कहीं कर्ट्स मर ना गया हो, लेकिन दोस्तों तभी उसे एक रशियन आदमी मिलता है। वहां उसे कर्ट्स के बारे में बहुत सी बातें बताता है। वह कहता है कि कर्ट्स बहुत टैलेंटेड है, वह बहुत अच्छा पेंटर और लीडर भी है। यहाँ पहुंचकर उसका एकदम से हृदय परिवर्तन हो जाता है और उसने यहाँ के नेटिव लोगों से दोस्ती कर ली और उनके तौर तरीके व रीति रिवाज अपना लिए, यानी कर्ट्स ने उनसे दोस्ती कर ली और, और उनके रीति रिवाज भी अपना लिए। फिर वह उन्हीं की तरह जंगली बनकर जीवन जीने लगा। वहां के लोग उसे गॉड मानने लगे और उसकी पूजा करने लगे। इसके बाद वह उनके साथ मिलकर पड़ोस के गांव में जाता था और आइवरी लूट कर लाता था। फिर वह उसे कंपनी को भेज देता था। दोस्तों मार्लो ने देखा कि वहां बहुत से कटे हुए सिर टंगे हुए थे, जिससे साबित होता था कि सच में कर्ट्स ऐसा ही करता था। रशियन दोस्तों आगे कहता है कि इतनी आइवरी भेजने के कारण वह इतना फेमस हो गया था, लेकिन बहुत से व्हाइट लोग इस बात को पसंद नहीं करते थे। उन्हें लगता था कि कि वे वहां के लोगों को सिविलाइज करने आए हैं, ना कि उनकी तरह बनने।
इससे दोस्तों उनका इंपीरियलिज्म का मिशन भी खतरे में पड़ सकता था। इस कारण से दोस्तों मैनेजर कर्ट्स को पसंद नहीं करता था। लेकिन दोस्तों दुर्भाग्यवश अब कर्ट्स बीमार हो गया था। तभी कुछ नेटिव्स बीमार कर्ट्स को एक स्ट्रेचर में उठाकर वहां लाते हैं। इसके साथ ही दोस्तों हजारों की संख्या में नेटिव्स वहां पहुंचकर उन सबको घेर लेते हैं। लेकिन दोस्तों कर्ट्स उनसे उनकी भाषा में कुछ कहता है और फिर वे सब फिर से जंगल में गायब हो जाते हैं। अब आगे दोस्तों फिर मैनेजर कर्ट्स को स्टीम बोट पर ले आता है और वे उसे और आइवरी को लेकर वापस जाने लगते हैं। तभी दोस्तों मार्लोय देखता है कि नदी के तट पर एक खड़ी एक नेटिव औरत स्टीम बोट को घूर रही थी। रशियन उसे बताता है कि वह कर्ट्स की लवर थी। इसके बाद दोस्तों रशियन मार्लोय को बताता है कि कर्ट्स ने ही उन पर हमला करवाया था क्योंकि वह चाहता था कि वहां कि आप लोग वहां से भाग जाएं और वहां के लोगों को शांति से उनकी जिंदगी जीने दें। उसे खुद भी उनकी तरह जीने में मजा आने लगा था। मार्लोय उसे बताता है दोस्तों कि उसने मैनेजर को किसी किसी की हत्या का प्लान बनाते हुए सुना था। शायद वे रशियन और कर्ट्स को मारना चाहते थे। यह सुनकर दोस्तों रशियन डर जाता है और एक छोटी नाव लेकर वहां से फरार हो जाता है। अब दोस्तों रात को मार्लोय देखता है कि कर्ट्स भी वहां से भाग गया था। वह जंगल में उसके पीछे जाता है और देखता है कि बीमार कर्ट्स चार पैरों पर चलता हुआ अपने स्टेशन की तरफ जा रहा था। लेकिन दोस्तों मार्लोय उसे वापस आने के लिए कन्विंस कर लेता है। यात्रा के दौरान दोस्तों कर्ट्स मार्लोय को अपने डॉक्यूमेंट्स देता है और कहता है कि इन्हें मैनेजर को ना दिखाए। डॉक्यूमेंट्स में मार्लोय ने इंपीरियलिज्म की निंदा की थी, यानी बुराई की थी, और कहा था कि नेटिव को उनके हाल पर छोड़ दिया जाए। वे अपनी जिंदगी जी रहे हैं और कोई अपराधी नहीं है, बल्कि जो लोग सिविलाइज करने के नाम पर उन्हें एक्सप्लॉइट कर रहे हैं वे असली अपराधी हैं। वे खुद को महान समझते हैं लेकिन महान है नहीं। इसके बाद दोस्तों कर्ट्स के लास्ट शब्द होते हैं हॉरर हॉरर, जिसका मतलब था कि यहाँ के नेटिव लोगों को जिस टॉर्चर से गुजरना पड़ रहा है वह किसी हॉरर से कम नहीं है। इसके बाद दोस्तों कर्ट्स की डेथ हो जाती है। ट्रैवल खत्म होने के बाद दोस्तों मार्लोई जल्द ही कंपनी की जॉब छोड़ देता है और वापस यूरोप चला जाता है। वहां दोस्तों वह कर्ट्स की फियांसे यानी मंगेतर के घर जाता है जो अभी भी शोक में डूबी हुई थी। वह कहती है कि कर्ट्स बहुत टैलेंटेड था और उसमें बहुत सी अच्छी क्वालिटीज थी। आखिर में वह पूछती है कि कर्ट्स के आखिरी शब्द क्या थे। मार्लोय उसके सेंटिमेंट्स को हर्ट नहीं करना चाहता था दोस्तों, इसलिए वह उसे झूठ बोल देता है कि आखिर में मार्लोय ने उसी का नाम लिया था। और दोस्तों यहाँ पर इस नॉवेल का एंड हो जाता है। तो I think आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.